सन 1890 देहरादून और मसूरी के बीच में एक बहुत ही खूबसूरत वैली के अंदर एक छोटा सा हैमलेट बसा हुआ था। वहां पर रावत जी की बेटी की शादी थी। तारीख वारीख सब तय हो चुकी थी। बारात तीन चार दिन बाद आने वाली थी। घर में खुशियों का बहुत ही बढ़िया माहौल था। सारे रिश्तेदार आ चुके थे, सब लोग इकट्ठा हो चुके थे। तभी रावत जी को उनके पिताजी बुलाते हैं एक कमरे के अंदर और उनको ये पूछते हैं कि क्या तुमने जो ये लड़के वाले हैं जहां से बारात आनी है उनको रास्ते के बारे में बता दिया है कि वो उस रास्ते से ना आकर पिछले रास्ते से आए? तो रावत जी ने कहा कि पिताजी, उस रास्ते के बारे में तो मैंने उनसे अभी तक कोई जिक्र ही नहीं किया, क्योंकि इतनी ज़्यादा बिजी लाइफ हो गई थी शादी की तैयारियों के अंदर, तो मुझे उनसे इस बारे में बात करने के लिए तो समय ही नहीं मिला। और मैं तो इतना खुश था कि बेटी की कम से कम चलो रिश्ता पक्का हो गया, शादी हो रही है, तो उस रास्ते के बारे में तो मैंने उनसे कोई बात ही नहीं की, लेकिन ये तो बहुत ज़रूरी मुद्दा है जो आपने मुझे बताया है। तो जो रावत जी के पिताजी थे, जो काफ़ी ज़्यादा बुजुर्ग थे, लगभग 95 इयर्स की उनकी एज हो चुकी थी, वो बोलते हैं कि देखो, अभी आज या फिर कल में ही किसी एक दो व्यक्तियों को यहाँ से उनके गांव भेजो। जो बारात जहाँ से आनी थी दोस्तों, वो देहरादून के पास एक छोटा सा गांव था। अब आज की तरह तो नहीं था कि व्हाट्सएप कर दिया, वीडियो कॉल कर दी, फ़ोन कर दिया, सब कुछ बोल दिया कि भाई ऐसा नहीं ऐसे करना है। उस समय तो जाकर ही बात हो सकती थी, क्योंकि उधर से तो इधर कोई आने वाला था नहीं। बारात में 20-25 लोग तो आने ही थे। तो जो ये रास्ता था जिसकी ये बात कर रहे थे, ये बहुत खतरनाक रास्ता था, जहां से अक्सर इस तरफ जो गांव वाले रहते थे वो अवॉइड करते थे वहां पर जाना। इसकी भी एक प्रथा थी जो हर व्यक्ति ने अपने बुजुर्ग से सुनी थी और कई बार प्रमाण भी मिले थे। इसी वजह से उस जगह को, वो जो 5-7 किलोमीटर का जो स्ट्रेच था, उसको अवॉइड करते थे लोग। तो तभी जो ये रावत जी थे, ये अपने पिताजी की बात से बहुत ज़्यादा सहमत होते हैं और अपने ही एक रिश्तेदार को, जो कि लगभग 40-45 साल की उम्र का था, और 3-4 और नौजवान लड़के, इनका एक जत्था बनाते हैं और उन्हें बोलते हैं कि तुम फटाफट से लड़के वालों के घर जाओ देहरादून और उन्हें ये बोलना कि जो ये रास्ता है जो सीधा हमारे गांव को आता है वहाँ से वो ना आकर पहाड़ी के जो पिछली तरफ रास्ता है, दो रास्ते थे ये उन्हें भी पता था, तो वहाँ से ही इधर आए। ये बात उस जत्थे को बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दी जाती है कि क्या बोलना है क्या नहीं बोलना। और ये चार लोगों का जो जत्था था ये चल पड़ता है देहरादून के लिए। लगभग चार पाँच घंटे का सफ़र करके ये वहाँ पर पहुँचते हैं। वहाँ पर जैसे इनको देखा जाता है तो जो लड़के वाले थे वो एकदम से हक्के बक्के रह जाते हैं कि ऐसा क्या हो गया जो ये तीन चार लोग वहाँ से उस फैमिली के यहाँ पर आ गए हैं। उन्हें बुलाया जाता है, आदर सत्कार किया जाता है, चाय पानी पूछा जाता है। तभी जो सबसे बुजुर्ग उसमें व्यक्ति था, जो पैंतालीस साल का जो व्यक्ति था, वो लड़के के पिताजी को बुलाता है और उन्हें बोलता है कि देखिए, रावत जी ने हमें संदेशा आपको देने के लिए बोला है कि जब भी आप बारात लेकर आएंगे तो जो सीधा रास्ता है उस रास्ते से ना जाकर शुरुआत में ही एक रास्ता लेफ्ट साइड में कटता है। उस लेफ्ट साइड में जो रास्ता कट रहा है उस रास्ते को आपने पकड़ना है और जो रास्ता सीधा जा रहा है उस पर नहीं आना। और ऐसा रावत जी ने क्यों कहा है? उन्होंने मुझे यही बोला कि जब आप लोग आएंगे बारात लेकर तो वो आपको आराम से अकेले में बिठाकर ये सारा का सारा माजरा समझा देंगे, लेकिन अभी ये सारी बातें करने का समय नहीं है। लेकिन आप इस बात का ज़रूरी ख्याल रखना जो रावत जी ने कहा है कि आप लोग दूसरे रास्ते से ही आना। इस बात को समझ लेते हैं जो लड़के के पिताजी थे और वो बोलते हैं कि ठीक है, अगर रावत जी ने कहा है तो कुछ सोच समझ कर ही कहा होगा, क्योंकि वो इतनी बड़ी बात के लिए इस प्रकार से उन्होंने तीन चार लोगों को आज भेजा तो कोई ना कोई तो बड़ी बात होगी, इसलिए ही उन्होंने इतने अर्जेंट पे आप लोगों को मेरे पास भेजा। ये बात ख़त्म होती है, ये लोग खाना पीना करते हैं और उसके बाद ये चार पांच लोगों का जत्था चल पड़ता है गांव के लिए। शाम को लगभग साढ़े पाँच छः बजे लंबा रास्ता तय करके शादी वाले घर में ये लोग वापस पहुंच जाते हैं। उसके बाद नॉर्मल वहां पर लाइफ चलती है उस घर के अंदर। दो दिन के बाद ढोल नगाड़ों के साथ जो बारात थी, बारात लड़की के घर की तरफ बढ़ती है। बारात लगभग छः घंटे लगाने के बाद, लंबा रास्ता तय करने के बाद, धीरे धीरे चलने के बाद पहुंच जाती है रावत जी के घर। बहुत ही बढ़िया तरीके से सब कुछ चल रहा होता है, सारी रस्में पूरी होती हैं, खाना पीना चल रहा होता है। तभी जो लड़के के पिताजी थे वो रावत जी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि रावत जी एक बात बताइए, अभी जो आप दो दिन पहले ये चार लोगों को आपने भेजा और हमारा जो रास्ता बदलने के लिए आपने बोला, इसके पीछे क्या माजरा है? क्योंकि इतनी अर्जेंट ये जो बात थी कि आपने चार लोगों को मेरे घर तक भेज दिया, तो कोई ना कोई तो बड़ी बात होगी, तो मैं जानना चाहूँगा कि इसके पीछे क्या राज है।
रावत जी लड़के के पिताजी को साथ लेकर जाते हैं और जहाँ पर सारा का सारा माहौल शादी का चल रहा था उससे थोड़ी देर के लिए अलग हो जाते हैं और घर से लगभग 50 मीटर की दूरी पर जाकर एक चट्टान थी, वहां पर जाकर दोनों बैठ जाते हैं। हाथ में एक एक प्याली चाय की थी इनके। दोनों बैठे और उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन से इस बारात को आने के लिए रावत जी ने मना किया था, रावत जी उसी डायरेक्शन की तरफ देखते हैं और देखते हुए लंबी सांस भरते हैं और फिर लड़के के पिताजी की तरफ देखते हैं और उन्हें एक बात बताते हैं।
<coughs> अरे समधी साहब, यहाँ जितना भी आप ये इलाका देख रहे हैं, ये बहुत ही खूबसूरत इलाका है और जब से हम छोटे-छोटे थे तब से देख रहे हैं। ये इतना ही बल्कि इससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत था पहले। अब तो फिर भी नीचे से अंग्रेज लोग ऊपर आने लगे हैं, लेकिन पहले ये और भी ज़्यादा सुंदर था। कोई पेड़ नहीं कटता था, सब लोग बड़ी खुशी से रहते थे। जैसे हमारा ये छोटा सा गांव है दो चार घरों का, ऐसे ही कई सारे गांव थे यहाँ पर। अब तो दूर दूर तक देखिए कुछ भी नजर नहीं आता। पहले चहल पहल रहती थी, लोग मिलते थे, आते थे, जाते थे। मेरे दादा ने जब मैं छोटा था तो मुझे एक बात बताई थी कि जब वो भी छोटे थे तब यहाँ पर बाघों का बहुत जमावड़ा रहता था। बड़ा डेरा लगा कर रखते थे बाघ, आना जाना बीच में से ही करते रहते थे, लेकिन कोई वारदात कभी नहीं हुई। किसी को मारना, किसी को खाना, किसी को फाड़ देना, ऐसी कोई भी वारदात उनके सामने कभी नहीं हुई। बल्कि उन्होंने तो कुछ ऐसे किस्से हमें बताए कि उनके घर में खाना बनता था, चूल्हा जलता था और नीचे ही बाघ आकर बैठ जाता था, लेकिन किसी को कोई भी दुख, कोई भी दर्द कभी नहीं दिया इन बाघों ने। एक रोज की बात है, ये पूरी की पूरी वादी जो थी ये गूंज गई थी गोली की आवाज से। आज से लगभग तीस चालीस साल पुरानी बात है। ये तब की बात बता रहा हूं जब ये अंग्रेज लोग ऊपर की तरफ अपना रुख करने लगे, ठंडे इलाकों की तरफ अपना रुख करने लगे। इनको तो ऐसा लालच हो गया था शिकार करने का कि इन्होंने उस रोज जो गोली चलाई थी वो एक ऐसी बाघिन को लगी थी जो पेट से थी, जिसके पेट में उसके बच्चे पल रहे थे, अभी वो बाहर भी नहीं आए थे। लेकिन इन जालिमों ने उसे मार दिया। उसे मारने के बाद उसे अपने साथ ले गए और फिर आपको पता ही है किस प्रकार से उनकी खालों को उतारा जाता है और अपने घरों में सजावट के लिए लटका दिया जाता है।
उसके पेट में तो बच्चे भी थे। वो दिन और आज का दिन यहां सब उजड़ गया। जितने गांव बीच में थे सब बर्बाद हो गए किसी ना किसी वजह से। कई लोगों से जब बात की गई तो लोगों ने बताया कि उनके घर से कुछ लोग लकड़ी लेने के लिए गए थे, वापस नहीं आए। लेकिन बाघ के पैरों के निशान देखे गए गांव के आसपास, लेकिन कोई भी आवाज नहीं बाघ की, ना ही किसी ने उसे देखा। दो चार व्यक्ति जिन्होंने ये दावा किया कि उन्होंने बाघ को देखा, वो अगले ही हफ्ते तीन चार दिन के अंदर ही अंदर मारे गए। बाघ के खाने से नहीं, कोई पहाड़ी से गिर गया, किसी को ऐसा बुखार आया कि बुखार ही नहीं उतरा और वो मर गया। जब ये सब कुछ यहां पर होने लगा तो ये मान लिया हम सब ने कि यहां पर किसी दैव्य शक्ति का वास है, और जो वो बाघिन को मारा गया वो शायद उस दैव्य शक्ति ही की कोई प्रिय होगी। इस वजह से उसके बाद यहां पर इस प्रकार की वारदातें होने लगी। सब लोग यहां से तितर बितर हो गए, सब लोग कहीं कहीं दूर दूर चले गए। मंजर ऐसा हो गया कि यहां से लोगों ने गुजरना तक बंद कर दिया कि कहीं किसी को वो बाघिन नजर आ गई तो उसकी मृत्यु निश्चित है। इस प्रकार का यहां पर माहौल हो गया। और यही कारण है कि मैंने उन तीन चार लोगों को आपके पास भेजा कि कहीं खुशी के माहौल में आप लोग इसी रास्ते से आओ और कुछ अनहोनी हो जाए। तो मैं माफी चाहूंगा कि अगर मेरी वजह से आपको कोई कष्ट हुआ हो, आपको लंबा रास्ता तय करने को मिला हो, आप थोड़ी देरी से आए, वो रास्ता भी थोड़ा खराब है, लेकिन फिर भी ये जो रास्ता है इसे मैं आपके रास्ते में नहीं आने देना चाहता था, इसीलिए मैंने उन लोगों को आपके घर भेजा। मैं माफी चाहता हूं अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो, लेकिन जो सारा का सारा माजरा था, जो किस्सा है, वो मैंने आपको बता दिया।
ये पूरा का पूरा माजरा सुनने के बाद जो लड़के के पिताजी थे उन्होंने हाथ जोड़े, धन्यवाद किया रावत जी का और बोला कि आपने बहुत ही अच्छा काम किया जो हमें इस बारे में पूरी की पूरी जानकारी दे दी। क्योंकि दोस्तों जो पहाड़ी लोग होते हैं वो इन चीज़ों के बारे में काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते हैं, हर चीज़ के बारे में, दैवीय शक्ति, कोई नेगेटिव एनर्जी या फिर कोई भी इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं इसमें बहुत ज़्यादा बिलीव होता है। तो इन्होंने इसलिए उनसे बोला कि आपने बहुत बहुत अच्छा काम किया जो हमें इस बारे में बता दिया। अब हम जब बारात लेकर वापस जाएंगे तो भी हम अपने दूसरे रास्ते से ही जाएंगे ताकि कोई ना कोई ऐसी अनहोनी ना हो जाए हमारे साथ। रावत जी ने कहा कि बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, तो अब हम यहाँ से चलते हैं और जो विवाह का अंतिम पड़ाव रह गया है उसे हम पूरा करते हैं। तो ये दोनों अपनी बातचीत ख़त्म करके शादी को पूरा करने के लिए चल पड़ते हैं। समय बीतता है, पाँच छः साल ऊपर और बीत जाते हैं। अब आता है सन अट्ठारह सौ छियानवे का। अट्ठारह सौ छियानवे तक अंग्रेज़ों की आवाजाही जो थी ये मसूरी की तरफ और भी ज़्यादा बढ़ गई थी। अट्ठारह सौ छियानवे में मसूरी के एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही आलीशान तरीन एक होटल के अंदर दो लोग बैठे हुए थे, जनरल फ्रीमैन और बिजनेसमैन रेनॉल्ड। जो ये होटल था ये रेनॉल्ड का ही था। सारा का सारा पैसा इन्होंने यहाँ पर लगाया था, जो कि बहुत ही बेहतरीन से भी बेहतरीन होटल था। वादियों की तरफ ये देखता था, हर झरोखा इसका हिमालय की तरफ अपना मुंह करके बहुत ही बेहतरीन खूबसूरती को दर्शाता था। ये दोनों के दोनों वहां बैठे हुए कॉफी पी रहे थे, साथ ही सिगार पी रहे थे, बातचीत चल रही थी। तो जो जनरल फ्रीमैन थे, जनरल फ्रीमैन रेनॉल्ड को बोलते हैं कि देखिए कितनी ही सुंदर ये जगह है, ऐसी जगह तो हमने स्कॉटलैंड में भी नहीं देखी, इतनी बेहतरीन ये जगह है। तो रेनॉल्ड भी बोलते हैं कि हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, तभी तो मैंने यहाँ पर इस ज़माने में अट्ठारह सौ छियानवे में कई लाख रुपए लगा दिए हैं। दोस्तों अट्ठारह सौ छियानवे में कई लाख रुपए लगाना बहुत बड़ी बात थी। होटल बहुत ही खूबसूरत वहाँ पर बना दिया गया था। तो जनरल बोलते हैं कि लेकिन एक कमी है सर रेनॉल्ड इस मसूरी वाले एरिया में। तो पूछते हैं कि ऐसी क्या कमी है, मुझे तो कोई कमी नहीं नजर आती। उन्होंने कहा देखिए देहरादून तक ट्रेन का जो प्रस्ताव है वो पास हो चुका है, देहरादून तक अब ट्रेन आराम से आ जाया करेगी हरिद्वार से, और हरिद्वार के बाद आगे कनेक्टिविटी पूरी है, दिल्ली तक कनेक्टिविटी हो जाएगी, लेकिन मसूरी तक कोई भी ट्रेन नहीं है। इस कारण से मैंने ये प्रस्ताव आगे दिया हुआ है रॉयल फैमिली को कि यहाँ तक ट्रेन लाने का भी एक टेंडर बनाया जाए और उस टेंडर को पब्लिक करने के बाद इस काम को भी शुरू कर दिया जाए। ये चीज़ मैंने रॉयल फैमिली को बोली है, अब देखते हैं उनका क्या रिप्लाई आता है। तो जो रेनॉल्ड थे, रेनॉल्ड काफ़ी ज़्यादा रिनॉन थे और काफ़ी ज़्यादा पैसे वाले थे, उनके डायरेक्ट कनेक्शंस थे रॉयल फैमिली के साथ। तो उन्होंने कहा कि अरे जनरल फ्रीमैन, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, सिर्फ इतनी सी बात, मेरे अच्छे खासे जानकार हैं रॉयल फैमिली के अंदर, तो मैं उनसे डायरेक्टली बात कर लूँगा और ये चीज़ तो बड़ी ज़रूरी है। इसका तो आइडिया मुझे भी नहीं आया कि अगर ट्रेन यहाँ पर आ जाए तो जो मेरा होटल है, जो मैंने इतना आलीशान बनाया है, इसके अंदर और भी ज़्यादा लोग आएंगे और फिर आपको पता ही है जितने ज़्यादा लोग उतनी ज़्यादा कमाई। वो लोग हर चीज़ को इसी चीज़ से तोलते थे कि कहाँ पर ज़्यादा फ़ायदा है। तो इसमें जो जनरल फ्रीमैन थे वो बड़े खुश होते हैं कि अरे सर अगर आप ऐसा काम करते हैं तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा, बेहतरीन मज़ा आ जाएगा। इस बात पे दोनों के दोनों अपने प्यालों को टकराते हैं और सिगार फूकने लगते हैं सामने की खूबसूरत वादियों को देखते हुए। अट्ठारह सौ छियानवे के ही अंतिम दिनों में, लगभग नवंबर दिसंबर के महीने में, जो ये बिजनेसमैन रेनॉल्ड थे, ये देहरादून जाते हैं। देहरादून जैसे ये पहुंचते हैं तो देखते हैं कि वहां पर तो रेल का काम पूरे ज़ोरों शोरों पर शुरू हो चुका है। देहरादून में रेलवे स्टेशन बड़े ही तेज़ी से बनाया जा रहा है। तो जब उन्होंने देखा तो उन्हें याद आया कि जनरल फ्रीमैन के साथ उनकी क्या बातचीत हुई थी। तभी ये वहाँ से सीधा लखनऊ जाते हैं और लखनऊ जो कि रॉयल आर्मी का एक सलाहकार वहाँ पर बैठता था, जो इनका बहुत ही ख़ास दोस्त था, उसके पास सीधा जाते हैं, उससे बात करते हैं कि अरे तुम लोग देहरादून तक लेकर जा रहे हो रेलवे लाइन, अगर मसूरी तक ले जाओ तो इसमें कितने फ़ायदे होंगे, सरकार के भी मॉनेटरी बेनिफिट बहुत होंगे, रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट होगा, जो रेवेन्यू हम लोग सरकार को देते हैं वो डबल ट्रिपल हो जाएगा, तो इसमें कितने फ़ायदे होंगे और साथ ही जो आर्मी की आवाजाही है उसमें कितना फ्यूल बचेगा, सब कुछ होगा। तो तुम मेरा ये प्रस्ताव रॉयल फैमिली तक पहुंचा दो और उनसे कहो कि जो बिजनेसमैन रेनॉल्ड हैं उन्होंने ये अपना एक सोल्यूशन बताया है रेवेन्यू इंक्रीज करने का। उनके इस सुझाव से जो ये ऑफिशियल था ये भी बड़ा ज़्यादा इम्प्रेस होता है और वो सोचता है कि हमने तो इस बारे में कभी सोचा ही नहीं कि हाँ ऐसा करने से रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि टूरिस्ट बहुत ज़्यादा ऊपर जाएंगे, जितने अंग्रेज़ हैं वो जाएंगे और सारा का सारा जो पैसा है वो सरकार को ही जाएगा अल्टीमेटली, उसका जितना भी टैक्स लगेगा। तो इस बात को रॉयल फैमिली तक पहुंचा दिया जाता है। वहां से लगभग छः महीने के बाद इस बात पर मोहर लगा दी जाती है कि मसूरी तक देहरादून से लेकर रेलवे लाइन बिछा दी जाए और वहां पर ट्रेनों की आवाजाही शुरू कर दी जाए। जैसे ही ये रेलवे स्टेशन बनेगा देहरादून का, वैसे ही इसका भी काम शुरू कर दिया जाए और दो चार पाँच साल के अंदर अंदर मसूरी तक भी रेलवे लाइन बिछा दी जाए। करते कराते अट्ठारह सौ सत्तानवे आ गया। अट्ठारह सौ सत्तानवे में ये टेंडर पास कर दिया गया कि इस काम को हरी झंडी दे दी जाए। लेकिन उससे पहले उससे पहले सरकार का एक सुझाव था कि यहाँ पर एक प्रॉपर तरीके की रेकी कराई जाए कि किस प्रकार से कहाँ कहाँ से ये रेलवे लाइन निकलेगी और इसमें कितना ज़्यादा खर्च होने वाला है। लगभग 35 से 40 किलोमीटर का ये प्लान था कि इतने एरिया के अंदर अंदर ही, इतने डिस्टेंस में ही ये रेलवे लाइन बिछाई जाएगी। और जो ये रेकी का प्लान था, ये प्लान कुछ इस प्रकार का था कि हर पाँच किलोमीटर की पहले रेकी की जाएगी और जब वो पाँच किलोमीटर पूरे तरीके से पास हो जाएंगे तो उनका रॉ मटेरियल मंगवा लिया जाएगा और उस रॉ मटेरियल को लगाना भी शुरू कर दिया जाएगा और आगे पाँच किलोमीटर से ये टीम बढ़ेगी और अगले पाँच किलोमीटर की रेकी शुरू कर देगी। इस रेलवे लाइन के प्रोजेक्ट के लिए जो फंडिंग थी वो बड़े-बड़े बिजनेसमैनों ने भी अपना इसमें शेयर लिया। काफ़ी ज़्यादा भारी मात्रा में उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया और साथ ही जो रेनॉल्ड थे, रेनॉल्ड ने भी अपना अच्छा खासा पैसा इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लगा दिया।
क्योंकि फ़ायदा तो अल्टीमेटली उन्हीं को होने वाला था, ऐसे बिजनेसमैन को होने वाला था जिन्होंने वहाँ पर बड़े-बड़े होटल्स खोले हुए थे या जिनकी प्लानिंग थी कि वहाँ पर जाकर होटल खोलेंगे। सरकार द्वारा जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट था वो सौंपा गया जनरल फ्रीमैन को। ये वही जनरल फ्रीमैन है जो शुरुआत में रेनॉल्ड के साथ उनके ही होटल में बैठकर कॉफ़ी की चुस्कियां ले रहे थे, सिगार पी रहे थे और आपस में बात कर रहे थे कि मसूरी कितना खूबसूरत है, लेकिन सिर्फ एक चीज़ की कमी है, वो है रेलवे लाइन। तो जो रेनॉल्ड थे, रेनॉल्ड का ही इसमें काफ़ी बड़ा हाथ था जनरल फ्रीमैन को ये कॉन्ट्रैक्ट दिलवाने के लिए, क्योंकि वो चाहते थे कि उन्हीं की देख रेख में ये सारा का सारा प्रोजेक्ट पास हो, फ्रीमैन की देख रेख में। क्योंकि जो रेनॉल्ड का होटल था मसूरी के अंदर, ये चाहते थे बिल्कुल उसके ही सामने से ये रेलवे लाइन निकले और एक स्टेशन जो है बिल्कुल ही इन्हीं के होटल के सामने हो। अगर ऐसा हो गया तो ये इतना ज़्यादा पैसा कमा लेंगे आने वाले 10-15 साल में कि इनकी पुश्तें बैठकर खाएंगी और ये और भी बहुत सारी प्रॉपर्टी बना लेंगे। इनका ये साफ-साफ प्लान था और इस प्लान के लिए कुछ मॉनेटरी बेनिफिट्स जनरल फ्रीमैन को भी इनकी तरफ से गए, ताकि जनरल फ्रीमैन उस हिसाब से ही रेकी करवाएं, उस हिसाब से ही इस काम को अंजाम दें, ताकि सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो रेनॉल्ड को। अब इस काम के लिए जो फ्रीमैन थे, फ्रीमैन ने दो लोगों की टीम का चुनाव किया। एक इंजीनियर स्ट्रॉ, जो कि बहुत ही बेहतरीन रेलवे के इंजीनियर थे उस समय के, और दूसरे लेफ्टिनेंट क्लाउड, ये एक यंग आर्मी के अफसर थे जिनको सारा का सारा ये जो प्रोजेक्ट होते हैं ये किस प्रकार से काम करते हैं, क्योंकि पहले भी इन्होंने कई ब्रिटिश कॉलोनीज़ के अंदर इस तरीके के प्रोजेक्ट्स को अंजाम दिया था, उनको एग्जीक्यूट करवाने में हेल्प की थी। तो इसलिए लेफ्टिनेंट क्लाउड को बुला लिया जाता है और चार, चार लोकल हेल्पर्स इनको दे दिए जाते हैं। ये चार लोग ऐसे थे जो इन्हीं आसपास के गांव में रहने वाले थे, जो कि ब्रिटिशर्स ने डेली वेजिंग पर इनको रिक्रूट किया हुआ था। इनको दिन के दिन पैसे मिल जाते थे, कुछ हेल्प मिल जाती थी, इसीलिए ये लोग इनके साथ ही रहते थे और जो भी इन्हें वहाँ का नेविगेशन करना होता था, कोई काम करना होता था, तो ये लोग ही उनकी हेल्प कर देते थे। ये चार लोग और दो ब्रिटिश अफसर, ये छह लोगों की टीम थी जिसने इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करना था, इस पूरे के पूरे रेकी के प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करना था। एक कागज़ के ऊपर पूरा का पूरा ब्लूप्रिंट उतार दिया गया था पूरे के पूरे ट्रैक का, और वो इंजीनियर स्ट्रॉ ने किया था काम। इंजीनियर स्ट्रॉ के पास सारा का सारा मटेरियल था, सारा का सारा थ्योरेटिकल मटेरियल जो उन्होंने अपने कॉपी के ऊपर, अपने प्रोजेक्ट के ऊपर बनाया हुआ था। और उन्हें ये बोला जाता है कि आप शाम को अपनी पूरी टीम को ये सारा का सारा प्रोजेक्ट समझा देंगे ताकि अगले दिन से काम को शुरू किया जा सके। तो शाम को जो इंजीनियर स्ट्रॉ थे वो लेफ्टिनेंट क्लाउड और उन चार जो हेल्पर्स थे उनके साथ एक मीटिंग रखते हैं और उन्हें सारा का सारा रूट समझाते हैं कि किस प्रकार से ये लोग शुरू करेंगे, कहाँ से जाएंगे और फिर किस प्रकार से ये लोग मसूरी तक पहुंचेंगे। हेल्पर्स और लेफ्टिनेंट क्लाउड सारा का सारा रूट समझ गए थे। मीटिंग ख़त्म हो जाती है। इसी दौरान शाम के समय वहाँ पर एक और मीटिंग चल रही थी जो कि फ्रीमैन और रेनॉल्ड के बीच में थी। जब फ्रीमैन सारा का सारा प्रोजेक्ट रेनॉल्ड के सामने रखते हैं तो रेनॉल्ड बोलते हैं कि ये क्या कर रहे हो तुम फ्रीमैन, मैंने तुम्हें इस चीज़ के लिए पैसे थोड़ी ना दिए थे। ये जो तुम्हारा रूट है, जिस रूट से तुम ले जा रहे हो, यहाँ से तो जो मेरा होटल है वो लगभग एक किलोमीटर पड़ेगा। स्टेशन कहाँ बनाऊंगा मैं? मैं चाहता हूँ कि मेरे होटल के बिल्कुल सामने स्टेशन बने। तो फ्रीमैन कहते हैं कि तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है सर रेनॉल्ड, हम लोग रूट चेंज कर देते हैं। अभी हुआ ही क्या है, सब कुछ मेरे हाथ में है। ये लोग शाम को बैठकर उस रूट को बदल देते हैं और अब वो रूट इस प्रकार से बनाया जाता है कि जो रेनॉल्ड का होटल है, रेनॉल्ड के होटल के बिल्कुल सामने से ही वो रेलवे लाइन गुजरे। इस प्रकार का ये प्रोजेक्ट बना दिया जाता है। लेकिन अब रूट बदल गया था और इस रूट के बारे में सुबह पता चलना था उन मजदूरों को, इंजीनियर स्ट्रॉ को और लेफ्टिनेंट क्लाउड को। सुबह सुबह जनरल फ्रीमैन ब्रीफ कर देते हैं इंजीनियर स्ट्रॉ को कि भाई ऐसे ऐसे रूट बदली हो चुका है, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से, कुछ पैसों की प्रॉब्लम की वजह से, या कुछ भी, वो उनको बहाना लगा देते हैं। तो जो इंजीनियर स्ट्रॉ थे वो अब एक मीटिंग रखते हैं जिसमें सभी के सभी मजदूरों को इस बारे में बता दिया जाता है कि अब हमारा रूट ये रहेगा। जब उनको इस रूट के बारे में बताया जा रहा था तो एक मजदूर जो उनका एक हेल्पर था जिसे इनके साथ जाना था उन चार लोगों में से, ये उसी जगह आसपास कहीं एक छोटे से गांव में रहता था। जैसे ही ये उस रूट के बारे में सुनता है कि ये तो रूट बदली हो चुका है, अब ये रूट उस डायरेक्शन से जा रहा है जहां पर सिर्फ और सिर्फ मौत है। ये वो जानता था क्योंकि बचपन से उन्होंने इसके बारे में सुना हुआ था, अपनी आंखों से कई बार देखा भी था, और उनके बड़े बूढ़ों ने इस रास्ते को बहुत बहुत ज़्यादा भयानक बताया था। जी हाँ दोस्तों, ये वही रास्ता है जो 1890 में शुरुआत में जो वो रावत जी की लड़की की जो शादी थी, उन्होंने अपनी लड़की की जो बारात आनी थी उस बारात का रास्ता बदल दिया था। ये इसी रास्ते के कारण बदला गया था, लेकिन अब इन्हें इसी रास्ते के ऊपर जाना था।
यह मजदूर बीच में खड़ा हो जाता है और सीधा जनरल फ्रीमैन के पास जाता है और बोलता है कि मुझे कृपया करके इस जत्थे में से निकाल दीजिए, आपको किसी और को रखना है तो रख लीजिए, लेकिन मैं नहीं जाऊंगा। जनरल फ्रीमैन पूछते हैं कि क्या हुआ भाई, ऐसा क्या हो गया? उनके बीच में जब बातचीत हो रही होती है तभी पीछे से लेफ्टिनेंट क्लाउड भी आ जाते हैं। वो कहते हैं कि तुमने मुझसे क्यों नहीं बात की, तुम सीधा जनरल साहब के पास क्यों पहुंच गए? तो वो मजदूर बोलता है कि सर ठीक है, मैं आपसे बात कर लेता हूँ, लेकिन मेरा नाम यहाँ से हटवा दीजिए, किसी और मजदूर को यहाँ पर रख लीजिए। तो वो पूछते हैं कि भाई ऐसा हुआ तो हुआ क्या? तो वो बोलता है कि अगर उस रास्ते पर कहीं पर भी कोई भी कंस्ट्रक्शन का काम या किसी भी प्रकार का दूसरे किस्म का काम शुरू होगा, वहां पर अगर एक कसी भी चलेगी तो भी बहुत सारी मौतें होंगी, और ये मैं लिख कर दावे के साथ कह सकता हूँ। लेफ्टिनेंट बोलते हैं कि अरे तुम कैसी बातें कर रहे हो, तुम लोग अंधविश्वास में इतने ज़्यादा डूबे हुए हो कि तभी तो तुम्हारी तरक्की नहीं हो पाती। वो इस प्रकार की बातें बोलते हैं। तो वो बोलता है कि सर आपको जो सोचना है सोच लीजिए, लेकिन कृपया करके मेरा नाम यहाँ से हटवा दीजिए। इस व्यक्ति को अच्छी खासी नॉलेज थी उस एरिया के बारे में, इसीलिए इसे वहाँ से हटाया नहीं जा सकता था, क्योंकि इसका गांव वहीं पर नज़दीक ही पड़ता था और कई प्रकार की हेल्प ये व्यक्ति इस पूरे के पूरे जत्थे की कर सकता था। बाकी के जो तीन लोग थे, जो तीन हेल्पर थे, तीन मजदूर थे, वो भी नीचे की तरफ के गांव के थे, ऊपर की तरफ का कोई भी नहीं था, लेकिन ये व्यक्ति ऊपर की तरफ का था। लेकिन इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा हट करने के बाद, बहुत ज़्यादा जिद करने के बाद, ये तो अड़ ही गया था कि मैं ये काम नहीं करूँगा, मुझसे कोई और काम करवा लीजिए, मैं दिन रात यहाँ नीचे रहकर काम करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं उस रास्ते के ऊपर काम नहीं करूँगा, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, मैं आपके पैर पड़ता हूँ। इतनी नौबत देखने के बाद जो जनरल फ्रीमैन थे वो भी यही बोलते हैं कि ठीक है यार, अगर इस व्यक्ति को इतनी ही दिक्कत है, इतनी ही प्रॉब्लम है, तो इसकी जगह किसी और को रख लेते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो इस व्यक्ति को बदल दिया जाता है और दूसरा मजदूर बुला लिया जाता है, वहीं पर प्लेन एरिया का एक बंदा ले लिया जाता है। चार लोगों की टीम ये और दो अंग्रेज लोग, एक इंजीनियर स्ट्रॉ और दूसरे लेफ्टिनेंट क्लाउड। ये छः के छः लोगों का जो जत्था था ये चल पड़ता है उसी डायरेक्शन में जहां पर इन्हें काम को स्टार्ट करना था। पहले जो दो दिन थे, दो दिन इन्होंने नॉर्मल काम किया, नॉर्मल वहाँ की पैमाइश ली, सब कुछ किया, देखा कि किस प्रकार से फिजिबल है कि नहीं सब कुछ। अगला दिन चार किलोमीटर तय हो चुके थे। पांचवा जो आखिरी पड़ाव था इनका पहले पांच किलोमीटर के पैच का, वो शुरू होना था। सुबह सुबह ही जब ये लोग उस जगह के लिए स्टार्ट करते हैं जो कि एकदम से पहाड़ी इलाका शुरू हो चुका था, अच्छे खासी मात्रा में देवदार और चीड़ के पेड़, घना जंगल, उसके बीच में से ये लोग जा रहे थे।
चलते चलते एक जगह आती है जहां पर कुछ जो ज़मीन थी वो थोड़ी नीचे धंस रही थी, दब रही थी। तो जो इंजीनियर स्ट्रॉ थे वो बोलते हैं लेफ्टिनेंट क्लाउड को कि सर मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पर एक बार थोड़ी सी खुदाई करवा ली जाए। यहाँ मैं देखना चाहता हूँ कि नीचे किस प्रकार की मिट्टी निकलती है, या नीचे कुछ पत्थर हैं, और अगर पत्थर हैं तो वो कच्चे पत्थर हैं या वो पक्के पत्थर हैं। दोस्तों जो पहाड़ होते हैं, पहाड़ों के अंदर भी जो आप देखेंगे कि जो पहाड़ी स्टोन होता है, बड़े-बड़े आपने पत्थर देखे होंगे जिनकी बाउंड्रीज लोग बनाते हैं, जिनके लोग घर भी बनाते हैं, उनमें दो तरीके के पत्थर होते हैं, एक कच्चे पत्थर, एक पक्के पत्थर। जो पक्का पत्थर होता है वो थोड़ा हल्का कालेपन में होता है और जो कच्चा पत्थर होता है वो थोड़ा सा पीलेपन में होता है। वो इजीली ब्रेकेबल होता है, टूट जाता है। तो इसलिए मैं यही समझ पाया हूँ कि जो इंजीनियर स्ट्रॉ थे उनको भी ऐसा ही कुछ प्रतीत हो रहा था, इसलिए उन्होंने कहा कि यहाँ पर खुदाई थोड़ी सी करा दी जाए। चार लोग खड़े थे, एक व्यक्ति के हाथ में कसी थी, उसे बुला लिया जाता है। उसे कहा जाता है कि हाँ भाई खोदो जरा। वो व्यक्ति चुपचाप जाता है और खोदने लगता है। खोद खोद कर चार पांच फीट वो पूरे तरीके से खोद देता है। अब वहां पर जो स्ट्रॉ थे वो थोड़ी सी टेस्टिंग वगैरह करते हैं। ये सब करते कराते शाम हो गई थी। शाम को उनको इधर ही आसपास कहीं अपना डेरा जमाना था। अपने तंबू जो वो लोग लेकर आए थे वो वहां पर लगा दिए जाते हैं और शाम का खाना पीना करने के बाद सब लोग अपने अपने तंबुओं के अंदर चले जाते हैं। इंजीनियर स्ट्रॉ और लेफ्टिनेंट क्लाउड जो थे वो बात कर रहे थे रात में। बात करते करते उन्हें अचानक से एक आवाज़ आती है कि कोई व्यक्ति करा रहा है और कुछ लोग ज़ोर ज़ोर से बात कर रहे हैं। तो वहाँ और तो कोई नहीं था, बाकी मजदूर ही थे। ये लोग निकलते हैं, उस तंबू की तरफ जाते हैं तो देखते हैं कि एक मजदूर, जिस मजदूर ने वो कसी चलाई थी खोदने के लिए, उसे बहुत तेज बुखार आ गया है। इतना तेज बुखार कि उसकी आंखों से पानी, आंखें एकदम लाल, और उसकी शरीर की जो तपिश थी वो बहुत दूर तक उनको महसूस हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि मानो 103 से भी ऊपर उसको बुखार आया है। बहुत ही जबरदस्त उसे बुखार आ गया था। तो अब जो स्ट्रॉ थे, स्ट्रॉ के पास कुछ दवाइयाँ थी, क्योंकि उन दिनों मलेरिया का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा रहता था, तो इसलिए छोटी मोटी दवाई ये लोग लेकर चलते थे। स्ट्रॉ दवाई लेकर आते हैं और दवाई दे दी जाती है उस मजदूर को और कहा जाता है कि तुम सुबह तक ठीक हो जाओगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये दोनों अपने तंबू के अंदर आ जाते हैं। लेकिन फिर भी वो जो व्यक्ति था वो करा रहा था, हल्का हल्का करा रहा था। ये लोग थके हारे थे, अपने तंबू में आकर सो जाते हैं। रात के लगभग तीन साढ़े तीन बजे काफी जोर जोर से उस व्यक्ति के कुछ कुछ बोलने की आवाज आ रही थी।
ये फिर निकलते हैं, उस तंबू में जाकर देखते हैं बाकी के तीन के तीन मजदूर जागे हुए हैं। वो व्यक्ति लेटा हुआ है और तंबू के जो एंट्री पॉइंट है उसकी तरफ देख रहा है और बोल रहा है कि जनाब मार दो इस बाघ को, जनाब मार दो इस बाघ को, गोली मार दो, ये मुझे ले जाएगा, कोई तो इसे गोली मार दो वरना ये मुझे खा जाएगा, सर प्लीज़ मुझे बचा लो, मुझे बचा लो। लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था, कोई भी नहीं था। तो जो स्ट्रॉ थे, स्ट्रॉ इंजीनियर थे, वो बोलते हैं कि मुझे लग रहा है कि इसे हेलुसिनेशंस हो रहे हैं, इसे बुखार इतना ज़्यादा आने के कारण इसका दिमाग नहीं काम कर रहा ढंग से, इसलिए उसे अजीब अजीब सी चीज़ें नज़र आ रही हैं। उसे एक और डोज दवाई का दिया जाता है और ये लोग फिर से अपने तंबू में आ जाते हैं, आराम से आकर सोते हैं। सुबह जब ये लोग उठते हैं और देखने जाते हैं उस व्यक्ति की हालत, तो हालत में कोई सुधार नहीं था। वो उसी प्रकार से कुछ कुछ बोले जा रहा और मानो दर्द के मारे चिल्लाया जा रहा। उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो लेफ्टिनेंट क्लाउड उस व्यक्ति की हालत देखते हैं और दूसरे मजदूर को बोलते हैं कि थोड़ा चाय नाश्ते का इंतज़ाम करे और इसे भी कुछ खाने के लिए दे, हम लोग भी कुछ खाएंगे क्योंकि काम भी शुरू करना है। अगर इसकी तबीयत ठीक नहीं होती तो इसे वापस छोड़कर भी आना पड़ेगा। इस प्रकार से वो कहने लगे। और लेफ्टिनेंट क्लाउड वहाँ से निकलते हैं और थोड़ा सा आगे की तरफ वॉक लेने के लिए जाते हैं कि किस प्रकार से उन्हें आज का काम शुरू करना है, कौन सा रूट पकड़ना है, कैसा वहाँ का रूट है। वो अपने तंबू से मात्र 100 मीटर दूर ही गए थे कि वो जो ज़मीन पर देखते हैं उनकी आंखें फट गई थी। वहाँ पर एक बहुत बड़े टाइगर के पग मार्क्स थे। वो सोचते हैं कि यार पूरी रात तो कोई आवाज़ नहीं आई, कोई कॉलिंग नहीं हुई, ना कोई झाड़ी हिली, ये पग मार्क्स कैसे? और तभी उनका दिमाग जाता है उस मजदूर की बात पर कि उस बाघ को मार दो, वो मुझे खा जाएगा, वो यहीं पर खड़ा हुआ है। वो ये भी सोच रहे थे, लेकिन उस समय तो कुछ भी नहीं था रात को वहां पर। ये लोग कितनी बार तो बाहर आए थे अपने तंबू के, अगर ऐसा कुछ होता तो कोई आवाज़ तो आती, इन पर हमला भी होता, कुछ तो होता, लेकिन तब तो कुछ भी नहीं था। तो क्या उस व्यक्ति ने उससे पहले उस बाघ को देखा था इसलिए वो बोल रहा था? लेकिन वो अभी इतनी डिटेल में जाना नहीं चाहते थे क्योंकि रात को उन्होंने कुछ नहीं देखा था और ना ही अभी उन्होंने कुछ देखा था, सिर्फ पग मार्क्स थे। तो वो ये सोचने लगे कि ये तो जंगल ही तो है, तो हो सकता है कि रात में कोई बाघ यहाँ से क्रॉस हुआ हो, इतनी बड़ी तो कोई बात नहीं होनी चाहिए। उनको ऐसा लगने लगा। अब वो एक चीज़ और सोचने लगे कि अगर इस बारे में इन मजदूरों को पता चल गया कि यहाँ पर इस प्रकार से टाइगर के पग मार्क्स हैं तो ये लोग चारों के चार यहाँ से भाग जाएंगे और काम हॉल्ट पे चला जाएगा, मेरी नौकरी पे आ जाएगी। जो जनरल फ्रीमैन है वो यही बोलेंगे कि तुम उन चार लोगों को नहीं संभाल पाए, क्योंकि ये लोग डेली वेजिंग पर थे। ये लोग अगर यहाँ से चले भी जाते तो ये कुछ नहीं कर सकते थे। परमानेंट तो इनकी नौकरी नहीं थी कि इनको नौकरी का खतरा था या नौकरी से निकलने का डर था। तो अब लेफ्टिनेंट क्लाउड जो थे वो इंजीनियर स्ट्रॉ को बुलाते हैं। तो जो स्ट्रॉ थे वो भी उस चीज़ को देखते हैं तो देखकर हैरान हो जाते हैं। इंजीनियर स्ट्रॉ भी यही कहते हैं कि अगर इस बारे में इनको पता चल गया कि यहाँ पर कोई टाइगर इस प्रकार से मूव कर रहा है तो ये लोग यहाँ से चले जाएंगे। उन दोनों की सहमति हो जाती है इस बात पे। तो स्ट्रॉ बोलते हैं क्लाउड को कि क्यों ना इन पग मार्क्स को मिटा दिया जाए और चुपचाप तंबू के अंदर चला जाए। वो लोग उन पग मार्क्स को मिटा देते हैं जहां तक भी वो जा रहे थे। उसके बाद नीचे खाई की तरफ वो जा रहे थे। वहां पर काफ़ी ज़्यादा चट्टानें थी, अंडरग्रोथ काफ़ी ज़्यादा थी, इसलिए वहां पर जाना उन्होंने ठीक नहीं समझा। और वैसे भी इतनी दूर पग मार्क्स नज़र भी नहीं आ रहे थे। पग मार्क्स को मिटाने के बाद ये दोनों के दोनों चल पड़ते हैं तंबुओं की तरफ। जैसे ही ये उस तंबू में जाते हैं जहां पर वो बीमार व्यक्ति पड़ा हुआ था, एक व्यक्ति बोलता है कि सर वो मर गया है, वो हिल नहीं रहा, एक बार आकर आप देखेंगे। जैसे ही लेफ्टिनेंट क्लाउड वहां जाते हैं, उसकी नब्ज पकड़ते हैं, वो मर चुका था। ये व्यक्ति जो रात भर बुखार में था, ये अचानक से मर गया। सिर्फ एक रात के बुखार से मर गया। ये कैसे मर सकता है? इसे तो हमने दो खुराकें दवाई की भी दी थी। ये तो बहुत अजीब हो गया था। इन सारे सिनेरियोज को जो अब लेफ्टिनेंट क्लाउड थे वो सोचने लगे कि रात में क्या कह रहा था कि एक बाघ इसने देखा है, जबकि बाघ तो वहां था ही नहीं, और ये अचानक से कैसे बीमार पड़ गया और अकेला यही बीमार पड़ा। अगर कोई इन्फेक्शन होता, कोई कुछ और बीमारी होती तो एक दो लोग तो और भी बीमार पड़ते, लेकिन ये अकेला ही बीमार पड़ गया और ये मर भी गया। और सुबह सुबह लेफ्टिनेंट क्लाउड ने वो पग मार्क्स भी देखे थे जो कि एक बहुत ही बड़े टाइगर के थे। लेकिन अब ये इतने सुपरस्टिशन के अंदर घुसना ही नहीं चाहते थे, क्योंकि इनकी मेंटेलिटी ही नहीं थी वैसी कि इनको उस प्रकार से सोचा जाए। साथ ही इन्हें बातें तो याद थी उस व्यक्ति की भी जो देहरादून में बोल रहा था कि उस रास्ते पर यह नहीं जाएगा। अब ये सारी की सारी मिक्स होकर इनके दिमाग में घुस गई थी बातें और इनका सबकॉन्शियस माइंड इन्हें भी एक सुपरस्टिशन की तरफ ले जा रहा था। लेकिन जब ये सुपरस्टिशियस थे ही नहीं तो उस तरफ जा भी नहीं पा रहे थे, क्योंकि अगर कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो इन बातों को मानता है तो, तो फटाफट से सोच लेता कि हाँ यार ये तो कुछ छलावा हो रहा है। लेकिन इनकी ब्रिंगिंग अप ऐसी थी ही नहीं, ये इस माहौल में पले बड़े थे ही नहीं, इसलिए ये सोच भी नहीं पा रहे थे। और साथ ही प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो इन्होंने सोचा कि वो व्यक्ति बीमार हुआ, उसका बुखार आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, इसलिए उसकी मृत्यु हो गई।
और ये जो पग मार्क्स दिखे हैं, ये पग मार्क्स एक टाइगर के हैं, एकदम विजिबल हैं। ये जंगल है तो हो सकता है यहाँ पर टाइगर की मूवमेंट हो और वो यहाँ से निकल कर नीचे की तरफ चला गया। और अगर वो हमलावर होता, आदमखोर होता, तो वो यहाँ पर ज़रूर आता, हमला ज़रूर करता। इस प्रकार की चीज़ें ये अपने दिमाग को समझाने के लिए सोचने लगे। और रही उस व्यक्ति की बात जो देहरादून में ये सब कुछ बोल रहा था कि वहाँ पर ये है, वहाँ पर वो है, तो इन्होंने उसका भी हल सोच लिया। दिमाग बड़ी शातिर चीज़ है दोस्तों, जो हम सोचना चाहें वो हमें एकदम सुझवा देता है कि हाँ यही चीज़ है, लेकिन ऐसा नहीं होता मोस्ट ऑफ द केसेस में। तो उस व्यक्ति के बारे में इन्होंने ये सोच लिया कि हो सकता है कि उसे इस रूट पर काम ही ना करना हो, या कुछ हो, या कोई और एक्स वाई जेड बात हो, या उसे काम ही ना करना हो, वो सिर्फ बहाने बना रहा हो। सारी रात उसने यही सोचा कि मैं सुबह उठकर कोई ना कोई बहाना लगा दूंगा, और जब उसे ये पता चला कि रूट बदल गया है तो उसके पास एक बड़ा ही सॉलिड बहाना था कि मैं तो इस रूट पर नहीं जाऊंगा। ये सारी की सारी चीज़ें उनका दिमाग बताने लगा लेफ्टिनेंट क्लाउड को, और वो मान गए कि यहाँ पर कुछ नहीं है। दोस्तों, अभी तक जो आपने सुना, आपका भी मन ये ज़रूर कह रहा है कि जो लेफ्टिनेंट क्लाउड हैं वो कहीं गलती तो नहीं कर रहे। यहाँ पर क्या है ऐसा जिसने इतना खौफ पैदा किया था लोगों के अंदर और अभी भी इतना खौफ है, और उसका प्रमाण भी धीरे-धीरे मिल रहा है। लेकिन जब वो व्यक्ति कह रहा था कि उसने बाघ को देखा, वो देखो सामने खड़ा है, वहां तो कोई भी नहीं था। तो वो पग मार्क्स किसके? वो तो साक्षात थे। वहां से तो कोई ना कोई गुजरा था, कोई ना कोई बाघ गुजरा था, धारी वाला बाघ। क्या होने वाला था इस पूरे के पूरे एरिया के अंदर? दोस्तों, ये एक ऐसी हिस्टोरिकल घटना मैं आपके लिए लेकर आया हूं जिसको जब आप सुनेंगे दोस्तों, आपके पास कोई भी उत्तर नहीं होगा इस कहानी का। आज तक आपको सभी कहानियों के उत्तर मिले। ये एक ऐसी कहानी होगी जिसे आपका दिमाग सोचता ही रहेगा कि ये कैसे पॉसिबल है। तो इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अगला जो एपिसोड आने वाला है उस एपिसोड को आप कभी भी मिस नहीं करना चाहेंगे। आप लोग मेरे साथ यहीं पर रहिएगा। कल ठीक इसी जगह पर हम फिर से सब मिलेंगे। हम लोग अदृश्य रहेंगे लेकिन सब कुछ देखेंगे। लेकिन आप लोग सबसे ज़रूरी चीज़ अपना ख्याल रखिएगा। गुड नाइट, शब्बा खैर एंड शुभ रात्रि।